कोरोना वाइरस के चलते लॉकडाउन के लगभग 60 दिन पूरे हो चुके हैं और अब अनलाक वन चल रहा है लोगों को कई काम काज में धील दी गई है बाहर आना जाना भी शुरू हो चुका है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कोरोना वाइरस का खत्रा पूरी तरीके से टल गया है या खतम हो गया है ये बात आप आम लोगों के दिमाग में है कि उन्हें क्या-क्या एतियातन चीजे रोकनी है और क्या चीजे करनी है लेकिन कई बार हम इन सारी जानकारियों के बीच ऐसे myths, humors या उसे हिंदी में मिथक्त कहें उन पर भरोसा कर लेते हैं ऐसे में जरूरी है कि उनसे बचा जाए क्योंकि ये परिशानी तो कम करते नहीं है बलकि आपको confuse और कर देते हैं इसलिए हम आपके लिए एक ऐसी गाइड लाए हैं जिसमें नौ ऐसे myths हैं जिस पर लोग भरोसा कर रहे हैं और हम आपको यह भी बताएंगे कि विशु स्वास्तंगठा ने इन myths के बारे में क्या कहता है तो उसे जान लीजिए और पैनिक से बचिए और लोगों को बचाईए नमस्ते बिरा नाम आदित्त है दरूर और प्रिश.in देख रहे हैं आप पहला मित थर्मल गन कोरोना वाइरस से संक्रमित लोगों का पता लगाने में असरदार है लोग डाउन में छूट के बाद यह डिवाईस आपको हर जगा नसर आ रही होगी इसके दो पहलू है, कोरोना वाइरस से संक्रमिट लोगों में थर्मल, गन, बुखार याने की नॉर्मल टेंपरेचर उनका बॉडी टेंपरेचर पता लगाने में सक्षम है लेकिन उन लोगों के संक्रमिट का पता नहीं लगाया जा सकता, जो कोरोना से पीडित हैं या फिर उनमें लक्षन देखने को नहीं मिल रहे हैं डबलो एचो का कहना है कि ऐसा इसलिए क्योंकि संक्रमिट होने वाले लोगों में बिमारी का पता लगाने में और बुखार जैसी चीजे आने में दो से दस दिनों का समय लगता है यहां भी ध्यान में रखना आम है कि फ्लू में भी कोविड-19 के जैसे ही लक्षन देखने को मिलते हैं जिसमें बुखार भी शामिल है सिर्फ इसलिए किसी को बुखार है इसका मतलब यह नहीं है कि उसे कोरोना वाइरस होगा दूसरा मित, सोसाइटी ओफिस के बाहर कोई केमिकल का छिड़काओ कोरोना वाइरस से बचाओ अगर ओफिस जा रहे हो या सड़कों में कहीं पर भी आपको डिसिन्फेक्टन का इस्प्रे देखने को मिले तो उसे देख कर यह ना सोचिएगा कि यह आपको करोना वाइरस से बचा लेगा आपको यह चीज़ ड्रोन से करते हुए लोग दिख जाएंगे टनल में इस्प्रे सड़कों पर इस्प्रे लोगों पर भी इस्प्रे लगातार किया जा रहा है लेकिन WHO का कहना है कि घर के अंदर या घर के बाहर डिसिन्फेक्टन के छिड़काओ का कोई भी असर देखने को नहीं मिलता है WHO का कहना है कि लोगों पर डिसिन्फेक्टन का छिड़काओ किसी भी तरीके से सही नहीं है ये फिजिकल और साइकोलोजिकल लेवल पर नुकसान देर हो सकता है और इससे संक्रमिज सक्स के संक्रमन फैलाने पर भी किसी प्रकार का कोई असर नहीं पड़ता तीसरा मित अल्ट्रा वाइलेट डिसिंस्फेक्शन लैप कुरोना वाइरस को मार सकते हैं अमेरिकी राष्टपती डोनाल ट्रम का वो आईडिया तो आपको याद ही होगा उन्होंने अल्ट्रा वाइलेट रेस को बॉड़ी के अंदर इस्तमाल की सलाह दे दी थी ये सच है कि कुछलो हाउस्पिटल सत्हों पर माइक्रोब्स याने की बीमारी पैदा करने वाले जिवानों को मारने के लिए इस लाइट का इस्तमाल करते हैं जैसे ऑप्रेटिंग रूम में लैब में लेकिन डबलो हो के मुताबिक यूवी रेस का इस्तमाल कभी भी हाथों या तवचा पर इस्टेराइज करने के लिए नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि या तवचा में जलन और इंफेक्शन जैसी चीज़ों को पैदा कर सकता है चोथा मित शरीर पर अलकोहल या क्लोरीन का छिड़काव करने से कोरोना वाइरस खत्म हो सकता है अल्कोहल और क्लोरोपीन का छिड़काओ करना सरफेस को डिसिंफेक्टेंड करने के लिए बहतरी तरीका है और आप यह भी जानते हैं कि अल्कोहल बैस्ट हैंड सेनिटाइजर में इस्तमाल भी होता है जो आपके हाथों को साफ करने में मदद करता है लेकिन अगर आप इन्फेक्टेड हैं तो पूरे सरीर पर भी अगर केमिकल का इस्तमाल कर लें तो आप वाइरस को खत्म नहीं कर सकते हैं डबलो एचो को कहना है कि ऐसे पदार्थों का छिड़काओ आपके नाक कान में इन्फेक्शन कर सकता है उसे हानी पहुचा सकता है हो जाएगा ऐसा बिलकुल नहीं है डबलो एचो का कहना है कि इससे ट्रांसमिशन का खत्रा नहीं है क्योंकि सामानों यानि की लेटर और अन्य पैकेट या फिर किसी विवस्तूओं पर करोना वाइरस लंबे समय तक जिंदा नहीं रह सकता है छटवा मित पालतू जानवर कोरोना वाइरस को फैला सकते हैं उनसे ट्रांसमिशन हो सकता है मुम्किन है कि पैट्स कोरोना वाइरस के कुछ किस्म को तो फैला सकते हैं लेकिन डबलो एचो का कहना है कि इसमें अभी तक कोई भी सबूत नहीं मिला है कि आपके पालतू जानवर से कुरोना वाइरस से संक्रमी की चेन को आगे बढ़ा सकता है उनसे यह फैलाव हो सकता है इसका भी कोई सबूत नहीं मिला है लेकिन WHO यह नसीहत जरूर देता है कि अपने पालतू जानवरों के संपर्क में आने के बाद अपने हाथ और जो भी अंग उससे टच हुआ है या उसके संपर्क में उसे साबू नया पानी से अच्छी तरह साफ कर लें साथवा मित सबके किचिन में उपलब्द लहसुन कोरोना वाइरस का देसी इलाज है जी नहीं कच्छे लहसुन के तुकडे की गंद भले ही स्ट्रॉंग होती है लेकिन यह बिमारी में आपकी रक्षा नहीं कर सकता है कुछ एंटी माइक्रोप्स गुण होने के बावजूद भी इस आउटब्रेक में ये आपको हमेशा बचा नहीं सकता है आठवा और बहुत ज़्यादा खतरनाक मित है ये अगर आपने 10 सेकेंड तक बिना दिक्कत के सांस रोक ली तो आप संक्रमित नहीं होंगे प्लीज ऐसा मत करिए कुरोना वाइरस के को कंफर्म करने के सिस्टम में ये किसी भी तरीके से सामिल नहीं है उसमें आप ये कह सकते हैं कि आपको हाई कफ होगा थकान होगी फीवर होगी निमोनिया जैसे गंफी लक्षण हो सकते हैं स्रिफ टेश्ट को ही कंफर्म करने के लिए रिजल्ट माने और इस तरह की ब्रीधिंग प्रैक्टिस बिलकुल ना करें गर्म पानी से नहाना आपको कोरोना वाइरस से बचा सकता है गर्म पानी से नहाना अगर आप घर से घर में वापस आते हैं या घर में नहाते हैं तो इससे परिशानी नहीं है आप अराम महसूस कर सकते हैं लेकिन वाइरस से इसके असर में कोई फरक नहीं पड़ता है अगर आप यह सोचते हैं कि आप नहा लेंगे गरम पानी से तो यह वाइरस खत्म हो जाएगा ऐसा बिल्कुल नहीं है इससे उस पर कोई असर नहीं पड़ता तो इसलिए हम आप से कह ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे अगर आप हमारा वीडियो हमारे फेस्बूक या ट्विटर पेज पर देख रहे हैं उसे फॉलोव लाइक कर दें शुक्रिया